तैयार हो जाइए नए हफ्ते की शुरुआत के लिए। बाजार में रहेगा भरपूर एक्शन, दुनिया भर के बाजारों से जबरदस्त तेजी के संकेत और साथ ही महाराष्ट्र में लॉकडाउन की खबरों भी। तो अच्छी और खराब खबरों के बीच कैसे रहेंगे बाजार और क्या करें आप पूरे हफ्ते की तैयारी रहेगा इसी पर फोकस। स्वागत है आप सबका share bazaar live में। नमस्कार, मैं हूं Anil Singhvi.
और नमस्कार, मैं हूं दीपांशु भंडारी। जानेंगे अनिल जी से कि अच्छी और बुरी खबर में बाजार किस खबर पर ज्यादा रिएक्शन देने वाला है, पूरे हफ्ते के लिए क्या सेटअप होगा, इस पर भी सर से चर्चा करेंगे। तो सर सबसे पहले बताएं आज के लिए बड़े ट्रिगर्स क्या हैं?
ट्रिगर्स दुनिया भर के बाजारों से आते दिख रहे हैं और हमारे अपने लोकल ट्रिगर्स भी हैं। अमेरिकी बाजारों में पौने दो सौ अंकों का दमदार उछाल दिखा गुरुवार को दीप, और ये उछाल वहां के बेहतरीन इकोनॉमिक आंकड़ों के दम पर बेरोजगारी जिस तरह से कम हुई है उसने जोश भरा अमेरिकी बाजारों में, और उसी के दम पर आपने देखा कि दिन की ऊंचाइयों पर जाकर बंद हुए अमेरिकी बाजार, डाउ भी और साथ ही नैस्डैक डबल सेंचुरी मारकर बंद हुआ है। एस एन पी पहली बार चार हज़ार के पार निकला है, रिकॉर्ड ऊंचाई पर बंद होने में कामयाब रहा है। तो और उसके साथ साथ अगर आप देखें तो डाउ फ्यूचर्स डबल सेंचुरी मारते हुए दिख रहे हैं। इससे बेहतर संकेतों की आप उम्मीद कर नहीं सकते हैं जो आपको ग्लोबल मार्केट से आते हुए दिख रहे हैं। तो बहुत ही बेहतरीन संकेत ग्लोबल मार्केट से। लेकिन हमारे यहाँ अपनी खबरों में अगर देखें तो देश में कोरोना के नए मामले एक लाख के पार निकलते हुए दिख रहे हैं। तो कोरोना की ज़बरदस्त लहर, विस्फोट जो आप कहना चाहें सुनामी, <coughs> वो इस वक्त होती हुई दिख रही और ये बड़ी चिंता की बात है इस वक्त। और यहाँ से एक बड़ा डर होता दिख रहा है। और महाराष्ट्र में नाइट कर्फ्यू लग चुका है, वीकेंड पर कर्फ्यू लग चुका है, पूरी तरह से लॉकडाउन होगा वीकेंड्स पर, और साथ ही दिन के दौरान भी रेस्ट्रिक्शंस काफ़ी बढ़ा दिए गए हैं। तो कोरोना को काबू में करने के लिए महाराष्ट्र में बड़े कदम होते हुए दिखे हैं। लेकिन बुधवार को है आरबीआई की पॉलिसी और उससे पहले आज से एमपीसी की बैठक की हो रही है शुरुआत। तो यह भी एक बड़ी इवेंट है इस हफ्ते की जिस पर रहेगी नज़र। जी दीप।
बिल्कुल सर, तो ढेरों इवेंट हैं और ऑफ कोर्स अर्निंग सीजन भी शुरू होने वाला है, हालांकि अगले हफ्ते से बड़े नंबर्स आएंगे। पर सर ये अच्छी और बुरी खबर से ही शुरुआत करते हैं। आ, आज 10 दिन, अगर एक साल पहले रिवाइंड करें तो आज पहले लॉकडाउन को 10 दिन हो जाते थे, आ, पर उसके बाद ये जो नया लॉकडाउन शब्द यूज नहीं किया सरकार ने महाराष्ट्र की, बट ऑलमोस्ट लॉकडाउन जैसे ही रेस्ट्रिक्शंस लगाए हैं, कैसे समझें और जिस तरह से 1 लाख से ज्यादा नए मामले आए हैं, कितनी बड़ी चिंता हो सकती है सर?
देखिए, आपकी, हमारी और सबकी हेल्थ के लिए बड़े सीरियस इशू है, लेकिन बाजार के लिए नहीं। दोनों को अलग-अलग एंगल से देखना होगा। बाजार में तो सबसे बड़ा डर और पिछले साल इसी वक्त जो था और लॉकडाउन भी था, कोरोना का भी डर था, ये पता नहीं कि कब खत्म होगा, किस तरह से खत्म होगा, वैक्सीन कब आएगी, नहीं आएगी, इसका कोई तोड़ है या नहीं। उन सब चीज़ों से हम उबर कर इस वक्त एक साल बाद हैं। आंकड़े वही हैं पुराने, लेकिन कॉन्फिडेंस अलग है। इस लिहाज से अगर आप सिर्फ बाजार के लिहाज से देखें तो दीप, इसमें कोई डाउट नहीं कि अगर कोरोना की वजह से बाजार गिरते हैं, कमज़ोर होते हैं, तो वो एक करेक्शन है। इस करेक्शन में आपके लिए खरीदारी का मौका है। जब पिछले साल ये सिचुएशन थी जिसमें इतना डरने के बाद बाजार उभर कर यहाँ तक पहुँच चुके, तो अब तो आपके हाथ में वैक्सीन है, और आपको पता है, हमें पता है, सबको पता है कि अगर कोरोना बेकाबू हो रहा है तो इसमें हमारी लापरवाही ज़्यादा है बजाय इसके कि अचानक से कोरोना ज़्यादा ताकतवर हो गया है। ये आप और हम सब जानते हैं। और शायद यही वजह कि अब धीमे धीमे वैक्सीनेशन बड़ा जोर पकड़ता हुआ दिख रहा है, नहीं तो लोग बीच में आराम से अपने टर्न आने के बावजूद इंतज़ार कर रहे थे, क्या जल्दी है, क्या ज़रूरत है, आराम से लगा लेंगे ना, कहाँ जाने वाला है, कुछ नहीं हो रहा। तो वो जो लापरवाही और ये सोचना कि अगर दो जन बात कर रहे हैं, आप और मैं बात करें, तो अगर मैं ये सोच के रहूँ कि मुझे नहीं होगा, होगा तो आप ही को होगा, ये जो और कॉन्फिडेंस है, इस और कॉन्फिडेंस से जो कोरोना इतना फैला है, मुझे लगता है कि अब लोगों को इसकी सीरियसनेस फिर से एक बार समझ में आएगी और अल्टीमेटली वापस इस पर काबू पा लेंगे। तो ये तो वक्त की बात है, अब इसमें हफ्ते, दो हफ्ते, चार हफ्ते लगते हैं या दो चार महीने लगते हैं, वही देखने वाली बात है। लेकिन कोरोना का डर इकोनॉमी को लेकर, बाजार को लेकर उतना नहीं है जितना आपकी और हमारी हेल्थ को लेकर। तो हमें हेल्थ के एंगल से ज़्यादा भरोसा करना है, वेल्थ के एंगल से चिंता करने की बात नहीं है। छोटे मोटे करेक्शन आएंगे कोरोना की वजह से बाजार में, ऑलरेडी हम पंद्रह हज़ार के नज़दीक है nifty पर, और ऐसे में अगर थोड़ा बहुत गिर जाएं बढ़ जाएं तो कोई खास फर्क नहीं पड़ता। तो मुझे नहीं लगता कि कोरोना की वजह से आपको अपने पोर्टफोलियो में, अपने इन्वेस्टमेंट पे आ, कोई बहुत खास चिंता करने की ज़रूरत है। हाँ, trading के लिए आपकी पोजीशंस अलग होती हैं और ट्रेडर्स के लिए तो सौ पॉइंट ऊपर सौ पॉइंट नीचे में भी आपके लिए अलग स्ट्रेटेजी होती है, तो उनके लिए ज़रूर है। और दूसरी बात एक और है दीप, वो ये कि कोरोना का जो ये लॉकडाउन, आंशिक लॉकडाउन या फिर नाइट कर्फ्यू, इसे जो भी कहते हैं, ये सिर्फ महाराष्ट्र में हुआ है, आ, ऐसा नहीं कि पूरे देश भर में हुआ है। पिछले साल इसी वक्त आ, पूरे देश में नहीं, पूरी दुनिया में था, ऑलमोस्ट पूरी दुनिया में लॉकडाउन था। तो जो लोग इस बात को लेकर बहुत डर रहे हैं, घबरा रहे हैं, उन्हें मैं सिर्फ ये कहना चाहता हूँ कि अगर आपको डर इस बात से लग रहा है कि महाराष्ट्र में, मुंबई में लॉकडाउन हो गया है, आंशिक लॉकडाउन है, नाइट कर्फ्यू है, वीकेंड कर्फ्यू है, और फिर से कोरोना की वजह से कर्फ्यू आ रहे हैं, और नॉट नेसेसरी कि ये सिर्फ महाराष्ट्र में है, महाराष्ट्र के बाद कई दूसरे राज्यों में भी हो सकता है, सिचुएशन सब जगह ख़राब है, लेकिन आपको मार्केट के एंगल से, इन्वेस्टमेंट के एंगल से बहुत चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपको चिंता हो ही रही है तो अपनी हेल्थ की कीजिए, वेल्थ कहीं जाने वाली नहीं है, और बाज़ार में कोई छोटे मोटे करेक्शन आएंगे तो फिर से खरीदारी आ जाएगी। तो मुझे नहीं लगता कि बाज़ार के हिसाब से बहुत दिक्कत वाली बात है। एक आध दिन का रिएक्शन आ सकता है बाज़ार में, कुछ घंटे का रिएक्शन आ सकता है, कुछ मिनटों का रिएक्शन आ सकता है, लेकिन बड़े रिएक्शन बाज़ार में नहीं है। आपके लिए सिंपल चीज़ यही है कि आप अपने हेल्थ का ध्यान रखें, वेल्थ संभल जाएगी, कोई चिंता की बात नहीं। दीप,
क्लियर बात है सर, तो थोड़ा रिएक्शन आ सकता है बट वैसे कुछ ज़्यादा बाजार पर प्रभाव नहीं पड़ेगा। और सर क्योंकि आपने वैक्सीन की बात करी, वीकेंड पर आपने भी ट्विटर पर अपडेट डाला सर कि पहले डोज लग गया है, कैसा रहा आपका एक्सपीरियंस?
एक्सपीरियंस बढ़िया रहा दीप, और जैसे ही मेरा टर्न आया मैंने कहा कि चलिए ये शुभ काम कर लिया जाए, और आ, आ, हल्का सा जो डोज लगने के बाद वो थोड़ा सा हेडेक और बुखार की हरारत जैसी रहती है, वो कल फीलिंग थी, आज तो आपके सामने एकदम फिट एंड फाइन हूँ, बहुत ही बढ़िया तरीके से। आ, तो कहीं और इतनी स्मूथ प्रोसेस है, इतना आसान है, मतलब कोई अगर नहीं करवा रहा है तो उसका लॉजिक मुझे समझ में नहीं आ रहा है कि आपको को वैक्सीन क्यों नहीं लेनी चाहिए। इत, आ, इतनी बेहतरीन वैक्सीन आपके साथ में अवेलेबल है, कोवैक्सीन है, कोविशील्ड है, जो आपको पसंद आया, जो अवेलेबल हो, जो सरकार आपको अवेलेबल कराए, हॉस्पिटल अवेलेबल कराए, दोनों अच्छी है। कई लोग मुझे पूछ रहे हैं कौन सी ली, कौन सी अच्छी है, अरे भाई दोनों अच्छी है, सब बढ़िया है, कहीं कोई चिंता की बात नहीं। आप सिर्फ जाइए, अगर आप 45 से ऊपर हैं प्लीज़ जाकर करवाइए और आराम से स्मूथ बहुत अच्छे तरीके से काम हो रहा है, हार्डली कुछ समय लगता है। और जिस तरह का अरेंजमेंट्स लगभग सारे हॉस्पिटल्स में, मुझे लगता है कि लोगों को अब, और I am sure देखिए आपके और मेरे कहने से दीप होगा नहीं, जो कोरोना के मामले को देखते हुए अब लाइन लगने लगी। यही एक महीने पहले लोगों को है ना इन्विटेशन देना पड़ रहा, प्लीज़ आ जाइए, प्लीज़ आ जाइए, लगवा लीजिए, सब ठीक है। जब से मोदी जी ने लगाई तब से वी आई पीज़ लगाना शुरू कर, करने लगे कि अरे मोदी जी ने लगवा के तस्वीर खिंचाई तो फिर वी आई पीज़ उनके पीछे पीछे, और उसके बाद जब ये कोरोना की लहर फिर से आई है तो अब लोगों को समझ में आ रहा है कि वैक्सीन लगा लेनी चाहिए। तो प्लीज़ अगर आप 45 के ऊपर हैं तो ये मौका मत छोड़िए, जाइए और ज़रूर अपनी वैक्सीन लगाइए। जी।
बिल्कुल फैसिलिटी का फ़ायदा उठाइए और जैसा अनिल जी ने कहा स्मूथ प्रोसेस है, ज़्यादा समय भी नहीं लगता, तो ज़रूर इस मौके का फ़ायदा उठाएँ।
ए, एक चीज़ और मैं दीप, एक चीज़ और इसमें ऐड करना चाहता था दीप, दीप एक चीज़ और ऐड करना चाहता था।
आइए सर, ये तो रही जी सर।
मैं एक रिपोर्ट पढ़ रहा था इस वीकेंड पे ही, वैक्सीनेशन के बाद आपके अगर आपको किसी भी वजह से कोविड होता भी है, वैसे तो चांसेस नहीं के बराबर है, लेकिन पूरा दूसरा डोज लगे और दूसरा डोज भी इफेक्टिव हो उस प्रोसेस में, इसके बीच में अगर गलती से आपको हो जाए, भगवान न करे, तब भी आपके हॉस्पिटलाइजेशन के चांसेस 85% कम हो जाते हैं। यानी कि आपको हॉस्पिटल जाने की नौबत ना आए, घर पे ही आप आइसोलेट करके आप अपनी रिकवरी कर सकते हैं। ये ये बहुत बड़ा आंकड़ा है जो मैंने पढ़ा है, I am sure सही होगा। तो कुल मिलाकर ये कि वैक्सीनेशन करने के बाद आपके लिए सबसे बड़ा फ़ायदा ये कि आपकी जो लाइफ रिस्क है वो काफ़ी कम हो जाती है, नहीं के बराबर हो जाती है। तो ये सबसे बड़ी चीज़ है और इसके लिए वैक्सीनेशन आप प्लीज़ अगर 45 प्लस है ज़रूर करिए। जी दीप, सॉरी या
बिल्कुल सर, डेफिनेटली, तो ज़रूर इसका फ़ायदा उठाइए, अनिल जी की सलाह है और वीकेंड पर तो सर ने भी पहला डोज लगवा लिया है। हाँ अच्छा सर, ये तो रही कोरोना की बात, जो ज़बरदस्त ग्लोबल आंकड़े आ रहे हैं और ग्लोबल क्यूज आ रहे हैं उसके बारे में भी थोड़ा बताएं। एस एन पी 500 पहली बार 4000 के पार, दमदार एक्शन ग्लोबल मार्केट से दिख रहा है, कैसे देखें इसे?
इससे बेहतर संकेतों की आप उम्मीद कर ही नहीं सकते दीप। जब गुरुवार को दो साढ़े तीन बजे हम बंद हुए तो डाउ फ्यूचर्स तीस चालीस पॉइंट ऊपर ट्रेड कर रहे थे, उसके मुकाबले में पौने दो सौ अंकों की शानदार तेजी गुरुवार को रही। शुक्रवार को दुनिया भर के बाजार बंद थे हमारी तरह। नैस्डैक देखिए डबल सेंचुरी मार्कर बंद हुआ है और उसके साथ डाउ फ्यूचर्स देखिए 200 पॉइंट ऊपर है। तो मुझे लगता है कि आज कोरोना पर अमेरिकी बाज़ारों के, दुनिया भर के बाज़ारों के आंकड़े हावी होते हुए दिखेंगे। मैं फिर से कह रहा हूँ, जिसे अंडरलाइन करके ध्यान से सुनिएगा कि कोरोना पर, महाराष्ट्र के लॉकडाउन पर दुनिया भर के बाज़ारों के संकेत हावी होते हुए दिखेंगे। आपके लिए कुछ अच्छे और कुछ बुरे दोनों ही तरह के संकेत हैं, लेकिन जिस वजह से अमेरिकी बाज़ारों में तेजी आई है वो कारण अच्छे हैं। कारण अमेरिकी बाजारों में जो बेरोजगारी के आंकड़े आए हैं वो उम्मीद से बहुत ही बेहतर आए हैं, यानी कि नौकरियां काफ़ी ज़्यादा लगी है, इकोनॉमी में रिकवरी के संकेत आते हुए दिख रहे हैं। देखिए बॉन्ड यील्ड आपके एक सत्तर के आसपास हैं, करेक्ट। अगर बॉन्ड यील्ड तो नीचे आने का नाम नहीं ले रहे हैं, लेकिन बॉन्ड यील्ड ऊपर रहते रहते अगर आपके लिए इकोनॉमिक रिकवरी के संकेत आए तो आप चाहते यही है ना, ब्याज दरें आपने नीचे इसलिए अब तक रखी थी कि आपकी इकोनॉमी में रिकवरी आए, और अगर इकोनॉमी में रिकवरी आ रही है, आंकड़े आपके बेरोजगारी के कम होते हुए दिख रहे हैं, तो फिर आप पर्पज़ अचीव कर रहे हैं। जिस चीज़ के लिए आपने ब्याज दरों को नीचे रखा है वो आपका पर्पज़ हासिल होता हुआ दिख रहा है, और मुझे लगता है उस लिहाज से ये आंकड़े बहुत ही बेहतरीन हैं, इसमें कोई डाउट नहीं। और मुझे लगता है कि अमेरिकी बाज़ारों की तेज़ी और साथ ही डाउ फ्यूचर्स की तेज़ी आज गैप डाउन ओपनिंग पर बाज़ारों में काम आएगी, और जितना ज़्यादा गैप से नीचे खुलेंगे उतना जल्दी और उतना ज़्यादा रिकवर करेंगे, ऐसा मेरा मानना है। तो बहुत ही बेहतरीन मजबूत ग्लोबल संकेत है दीप, और ये, आ, अगर ये महाराष्ट्र के लॉकडाउन की खबर नहीं होती तो शायद nifty आपको सेंचुरी जो नीचे मारते हुए नजर आ रहा है उसके जगह सेंचुरी ऊपर मारते हुए नजर आता है, इसमें कोई डाउट नहीं। जी दीप,
बिल्कुल सर, तो बहुत ही ज़बरदस्त संकेत हैं और देखते हैं आज अच्छी और बुरी खबर में बाजार का डायरेक्शन किधर रहेगी। सर एक छोटी सी बात जिसकी आपने अभी रेफरेंस भी करी, आरबीआई पॉलिसी है इस हफ्ते, आज से एमपीसी बैठक शुरू हो रही है, वेडनेसडे को आएगी पॉलिसी, क्या एक्सपेक्ट करें, ऑलमोस्ट स्टेटस को ही रहने वाले?
बिल्कुल कोई खास बदलाव है नहीं ब्याज दरों में, और बाकी आरबीआई के लिए अभी भी महंगाई लगभग काबू में ही मानकर चलें। महंगाई दर थोड़ी सी कम होती हुई दिखी है, तो आरबीआई को और कंफर्ट और कॉन्फिडेंस है, ब्याज दरें बढ़ने की तो कोई आशंका दूर दूर तक है नहीं, घटने की संभावना नहीं है। मेरे ख्याल से वही आरबीआई की जो पिछली बार कमेंट्री रही और इस बार की कमेंट्री में ज़्यादा फर्क आएगा नहीं। वो सिर्फ एक चीज़ शायद और ऐड करें कि कोरोना के मामले जिस तरह से फिर से बढ़ रहे हैं और उसको देखते हुए इकोनॉमिक एक्टिविटी कितनी कम या ज़्यादा होती है या कुछ कम होती है, तो उस पर आरबीआई की नज़र रहेंगी। तो मेरे ख्याल से बहुत ज़्यादा फर्क नहीं पड़ेगा। पॉलिसी में ब्याज दरों में बदलाव होना नहीं है, इन्फ्लेशन कंट्रोल में है, ग्रोथ थोड़ी सी बेहतर होती हुई दिख रही है, तो मुझे लगता है गवर्नर साहब अच्छा ही कहेंगे, अच्छा ही करेंगे और एक्शन ब्याज दरों पर कोई होने की संभावना नहीं के बराबर है। दीप,
ओके सर, तो ये है आरबीआई पॉलिसी, देखते हैं किस तरह के कमेंट्री और आउटलुक पर आरबीआई गवर्नर की कमेंट्री रहेगी। पर सर एक और बड़ा डेवलपमेंट है और आपके फेवरेट स्टॉक का है, आपने कई बार इसको रेकमेंड किया है, इस साल के लिए भी आपका हाई कन्विक्शन काउंटर है ये। बीपीसीएल, यहाँ पर इन्होंने जो भारत ओमान रिफाइनरी है उसमें हिस्सेदारी खरीदी है। आ, कैसे समझें इस एक्शन को, स्पेशली क्योंकि हम कंपनी के निजीकरण की बात कर रहे हैं आने वाले छह महीने में, तो ये एक्शन कहाँ पर फिट होता है?
दीपम ने जो साफ कहा है, दीपम सेक्रेटरी ने, वो ये कि अप्रैल से लेकर सितंबर के बीच में बीपीसीएल का डाइवेस्टमेंट किया जाएगा, उसकी तरफ सरकार आगे बढ़ रही है तेज़ी से। और इसमें आगे बढ़ने में एक चीज़ साफ है, बीपीसीएल के जहाँ जहाँ इन्वेस्टमेंट्स हैं या जहाँ जहाँ नॉन कोर बिजनेस है उन्हें एक एक करके अलग किया जा रहा है। मसलन कुछ दो तीन सरकारी कंपनियों में जो उनके इन्वेस्टमेंट्स हैं, समझा जा रहा है कि उनकी हिस्सेदारी आगे चल के बेची जाएगी। नुमालीगढ़ रिफाइनरी में जो इनका निवेश था वो ऑलरेडी बेच चुके हैं। जो कुछ भी पैसा आएगा कैश को डिविडेंड के तौर पर बांटा जाएगा। ऐसी सिचुएशन में अगर ओमान में जो इनका एक जॉइंट वेंचर है वहाँ पर बीपीसीएल जाकर और अपने पार्टनर की हिस्सेदारी खरीदता है, चौबीस सौ करोड़ रुपए में खरीदता है, तो ये इंटरेस्टिंग है। जहाँ एक और उन्हें बाहर निकलना है, अपने कम करना है, तो ऐसे में क्या ज़रूरत है कि ओमान में जाकर वो जो अपने जॉइंट वेंचर में रिफाइनरी में हिस्सेदारी है वो खरीदे। और ये इंटरेस्टिंग है दीप, लेकिन इसको भी पूरी तरह से विनिवेश की तरफ ही एक कदम के तौर पर मैं देखता हूँ। और ये इंटरेस्टिंग किस लिहाज से वो मैं आपको समझाना चाहता हूँ। आमतौर पर अपने इन्वेस्टमेंट बेचना ये ठीक है डाइवेस्टमेंट के पहले, लेकिन और पैसा लगाकर इन्वेस्टमेंट खरीदना ये इंटरेस्टिंग है। देखिए ओमान की सरकार के साथ ये जॉइंट वेंचर है या ओमान में जॉइंट वेंचर जो भी है ये, आ, अगर आप इसे दूसरी तरीके से देखें तो बीपीसीएल को खरीदने में कई सारे दावेदार हैं, लोकल प्लेयर्स भी और इंटरनेशनल प्लेयर्स भी, और उनमें अरामको का नाम भी काफ़ी तेज़ी से ऊपर है, इसमें कोई डाउट नहीं। और अरामको का हिंदुस्तान में ऑयल एंड गैस स्पेस में जो इंटरेस्ट है वो आपको हमको सबको पता है। हो सकता है चूँकि सऊदी अरब और ओमान के रिश्ते बहुत अच्छे ना हो, अच्छे नहीं हैं, तो हो सकता है उस लिहाज से एक ये संभावना बनती है। आप ये इसे एक एनालिसिस के तौर पर देख सकते हैं कि फिर ऐसे में बेहतर है कि बीपीसीएल के लिए वहाँ पर वो कारोबार ना रखे और उस कारोबार में अपनी हिस्सेदारी पूरी खरीद ले। तो अरामको का अगर इंटरेस्ट हो तो जाहिर सी बात है कि फिर बीपीसीएल के लिए ज़्यादा ज़रूरी होगा कि वहाँ के लोकल इन्वेस्टमेंट्स के बजाय वो अपने इन्वेस्टमेंट्स रखें। तो इस एंगल से भी इसे देखा जा सकता है। मेरा ये समझना है जो भी हो एक्चुअली क्या है क्या नहीं है, लेकिन इसमें एक चीज़ साफ दिखती है वो ये कि अरामको का इंटरेस्ट इसमें नज़र आता है। दूसरी चीज़ ये है कि बीपीसीएल डाइवेस्टमेंट के पहले अपने जो भी इन्वेस्टमेंट्स को उनको कम करना है, ज़्यादा करना है, उसकी तरफ तेज़ी से आगे बढ़ रहा है। और उस लिहाज से अगर आप देखें तो आ, सरकार पूरी तरह से मुझे लगता है कि टाइमलाइन पर चल रही है और इस फर्स्ट हाफ में, इस फाइनेंशियल ईयर के अब से लेकर सितंबर के पहले पहले तक शायद आप होता हुआ इसमें डाइवेस्टमेंट होता हुआ देखें। तो ये एक डाइवेस्टमेंट की तरफ आगे बढ़ने के लिहाज से एक अच्छी खबर आप मानकर चल सकते हैं। जी दीप।
बिल्कुल, तो डाइवेस्टमेंट की तरफ एक और कदम बीपीसीएल का, नजर रखिए इस काउंटर पर, और अनिल जी का तो ये हाई कन्विक्शन आइडिया भी है। आइए सर फिर आज के संकेत समझाएं। ज्यादातर संकेत बल्कि एक पॉजिटिव है, बाकी सब न्यूट्रल ही दिख रहे हैं सर।
हाँ, ज़्यादातर संकेत न्यूट्रल है दीप। ग्लोबल संकेत बहुत पॉजिटिव है, इसमें कोई डाउट नहीं, सुपर स्ट्रॉन्ग। लेकिन उसके अलावा F I neutral, D I neutral, मैं आगे विस्तार में आपको आंकड़ों में बताऊंगा। वायदा कारोबार के न्यूट्रल है, सेंटीमेंट ग्लोबल मार्केट से अच्छा है, हमारे लोकल संकेत खराब है इसलिए न्यूट्रल। ट्रेंड अभी भी न्यूट्रल है। एक बार पंद्रह हज़ार के ऊपर क्लोजिंग होने दें तब हम ट्रेंड को फिर से पॉजिटिव करेंगे। अभी न्यूट्रल ट्रेंड है। जो रेंज है आज के लिए और जो सपोर्ट जोन है वो आपके सामने रख दूँ, चौदह हज़ार आठ सौ, चौदह हज़ार आठ सौ पचास इमीडिएटली बाजार के लिए सपोर्ट के तौर पर काम करेगा। इसके नीचे चौदह सात सौ, चौदह सात सौ पचास स्ट्रॉन्ग बाय जोन है आज के लिए। चौदह नौ सौ पच्चीस, चौदह नौ सौ पचास, नौ सौ पचहत्तर ऊपर रुकावट की रेंज है nifty पर, और पंद्रह हज़ार को पार करके टिके तो पंद्रह हज़ार पच्चीस, पंद्रह हज़ार एक सौ वो रेंज है जहां पर अच्छी प्रॉफिट बुकिंग आपको आती हुई नजर आएगी। अब आइए बैंक nifty, तैंतीस हज़ार पाँच सौ पचास, तैंतीस हज़ार छः सौ पच्चीस ये दिन के लिए छोटा सपोर्ट जोन है, हल्का फुल्का, जहां पर शायद आपको खुलता हुआ दिखे। इसके नीचे तैंतीस एक सौ पचास, <coughs> माफ़ कीजिएगा, तैंतीस एक सौ पचास, तैंतीस हज़ार तीन सौ nifty पर, बैंक nifty पर स्ट्रॉन्ग बाय जोन है। इस रेंज में आए तो ज़रूर आपको खरीदारी करना चाहिए, तब वहाँ पर डरिए और रुकिए मत, ज़रूर लीजिएगा। तैंतीस हज़ार एक सौ पचास, तैंतीस हज़ार ब्रॉड रेंज जो बैंक nifty के लिए वो तैंतीस हज़ार से चौंतीस हज़ार की है। तैंतीस हज़ार के नीचे ख़राब होगा, चौंतीस हज़ार के ऊपर बहुत अच्छा होगा। और इस रेंज में दो हफ्ते हमने निकाल दिए, तो जिधर भी एक बड़ा ब्रेकआउट होगा या ब्रेकडाउन होगा, बड़ा एक्शन बनता हुआ दिखेगा। तो इस लिहाज से तैंतीस एक सौ पचास, तैंतीस तीन सौ वो रेंज है जहाँ पर आपको पक्के तौर पर खरीदारी करनी ही करनी ही चाहिए। ऊपर में तैंतीस हज़ार नौ सौ पचास, चौंतीस हज़ार एक सौ पचहत्तर हल्की फुल्की रुकावट का रेंज है बैंक nifty पर। आ, इसे पार किया तो फिर चौंतीस हज़ार तीन सौ पच्चीस, चौंतीस हज़ार पाँच सौ बढ़िया परफेक्ट सेलिंग जोन है। यहाँ पर प्रॉफिट बुकिंग भी कर सकते हैं और अग्रेसिव ट्रेडर्स हैं तो शॉर्ट भी कर सकते हैं। ये दोनों ही आपके लिए ध्यान में रखने वाले जोन है। जी दीप,
क्लियर बात है सर, ये तो रही दिन के लिए बड़ी रेंज। आज के लिए क्या इंपॉर्टेंट लेवल्स हैं सर?
आज के लिए जो रेंज है चौदह हज़ार आठ सौ, चौदह हज़ार नौ सौ पचास की nifty की दिन की रेंज मानकर चलें। चौदह सात सौ पचास, पंद्रह हज़ार दिन की मीडियम रेंज होगी। चौदह सात सौ और पंद्रह हज़ार पचास दिन की बड़ी रेंज के तौर पर आप nifty में लेकर चलें। बैंक nifty का जहाँ तक सवाल है, तैंतीस पाँच सौ पचास, तैंतीस नौ सौ पचहत्तर दिन की छोटी रेंज होगी। तैंतीस हज़ार तीन सौ, चौंतीस हज़ार एक सौ पचहत्तर दिन की बड़ी रेंज होगी, मीडियम रेंज होगी। और बड़ी रेंज के तौर पर तैंतीस एक सौ पचास, चौंतीस तीन सौ पच्चीस को लेकर चल सकते हैं। इन रेंज पर आपको रखनी है नज़र बैंक nifty के लिहाज से और nifty के लिहाज से। ये दोनों ही रेंज आप दिन की छोटी, बड़ी और मीडियम लेकर चले अपने साथ। जी दीप।
क्लियर है सर, तो इंटरेस्टिंग ट्रेड होना चाहिए। ये है आपके लिए इंपॉर्टेंट लेवल्स। सर, एफआईएस की पोजीशनिंग और पीसीआर में क्या बदलाव हुए हैं?
एफ I ने इंडेक्स में अपनी लॉन्ग पोजीशन दो परसेंट से बढ़ाई है, साठ परसेंट से बासठ परसेंट, और उसमें ज़्यादा शॉर्ट कवरिंग है जो मैं विस्तार से आगे बताऊंगा। पुट कॉल रेशियो घटकर आया है एक चौपन से एक छत्तीस। आप देख सकते हैं कि जब भी बाजार बढ़ता है तुरंत पुट कॉल रेशियो घटता हुआ नजर आता है, यानी कि ऊपरी स्तर पर लोग हल्के होने की कोशिश में कि चलिए मेरा भाव आया निकलता हूँ, उस तरह की जो फीलिंग है वो पोजिशन आपको हल्की होती हुई नजर आती है और उसके दम पर पुट कॉल रेशियो कंफर्टेबल है। बढ़ते हुए बाजार में भी पुट कॉल रेशियो नीचे आया है, यानी कि बाजार हल्के ही हुए हैं। इंडिया विक्स तीन परसेंट नीचे आकर बीस के आसपास से कंफर्टेबल है। अब आइए स्टॉप लॉसेज। अगर आपकी तेजी की पोजीशन है तो डे ट्रेडर के तौर पर आपको स्टॉप लॉस रखना है चौदह हज़ार आठ सौ का, यहाँ से सत्तर पॉइंट नीचे ये आपका स्टॉप लॉस होना चाहिए। लेकिन क्लोजिंग बेसिस पर जो आपका स्टॉप लॉस है वो काफ़ी दूर आता है और वो है चौदह हज़ार सात सौ। एग्जैक्टली तो चौदह छः सौ नब्बे का आता है, दस पॉइंट नीचे, लेकिन मैंने राउंड फिगर में चौदह हज़ार सात सौ लिखा है। इस स्टॉप लॉस पर नजर रखिए, यानी कि आपके पास एक परसेंट का कुशन है, लगभग लगभग डेढ़ सौ पौने दो सौ पॉइंट नीचे अगर आप बंद होते हैं बाजार में तो ही आपको स्टॉप लॉस रखना है वहाँ पर। बैंक निफ्टी में एक ही स्टॉप लॉस दे रहा हूँ, वो भी छोटा है, तैंतीस हज़ार पाँच सौ पचास का, इसके नीचे बंद होते हैं। और जिनको बहुत ही और डीप रखना है वो तो या तो तैंतीस हज़ार का रखें या फिर तैंतीस तीन सौ का रखें, जो कि बहुत दूर है। रिस्क रिवॉर्ड रेशियो के लिहाज से वो अच्छा नहीं है। और वैसे तो आप देखेंगे तो तैंतीस आठ सौ पचास पे आप बंद हुए हैं, तीन सौ पॉइंट भी कम नहीं होता है, लेकिन बैंक वही है, निफ्टी बैंक निफ्टी में आपको एक एक परसेंट की रिस्क तो डीप रखकर चलनी पड़ेगी। तो तैंतीस पाँच सौ पचास का स्टॉप लॉस रखिए बैंक निफ्टी पर इंट्राडे के लिहाज से और क्लोजिंग के लिहाज से। शॉर्ट है तो आपके लिए निफ्टी और बैंक निफ्टी दोनों में शॉर्ट में एक सिंपल स्टॉप लॉस है चौदह नौ सौ। चौदह नौ सौ के पार निकलकर दिन के दौरान निकले तो भी काट लीजिए, क्लोजिंग पे है तो भी काट लीजिए, और चौंतीस हज़ार बैंक निफ्टी पर दिन के दौरान निकले तो भी काट लीजिए, और क्लोज चौंतीस हज़ार के ऊपर होता दिख रहा तो भी काट लीजिए। ये आपके लिए स्टॉप लॉसेज है। जी दीप,
बिल्कुल सर, तो राउंड फिगर्स आ रहे हैं। अगर आपकी मौजूदा शॉर्ट पोजीशंस हैं तो स्टॉप लॉसेस के लिए इन लेवल्स पर ध्यान रखें। नई पोजीशंस आज कैसे बनाएंगे सर?
नई पोजीशन के लिहाज से देखें तो निफ्टी खरीदिए, चौदह हज़ार सात सौ का स्टॉप लॉस है, तो इसलिए जितना नज़दीक चौदह हज़ार सात सौ के आसपास खरीद पाएँ, चौदह सात सौ, सात सौ पचास बहुत बढ़िया रेंज है। I don't know वहाँ पर आएगा नहीं आएगा। चौदह हज़ार नौ सौ ग्यारह दिख रहा है इस वक्त, और अगर आप लगभग लगभग दीप इसकी पचासी पॉइंट की प्रीमियम है, आ, उसे आप देखें तो यानी कि आप चौदह हज़ार आठ सौ, आठ सौ पच्चीस के आसपास खुलने के संकेत दे रहे हैं इस वक्त। अगर प्रीमियम हटाकर आप देखें एस निफ्टी को तो चौदह सात सौ, सात सौ पचास तो बहुत ही बढ़िया रेंज है। उसके पहले चौदह आठ सौ पच्चीस, चौदह आठ सौ पचास भी सपोर्ट है, तो कहाँ खुलते हैं वो देखेंगे, आ, लेकिन आपका स्टॉप लॉस क्लियर है चौदह हज़ार सात सौ का। ऊपर चौदह नौ सौ पच्चीस, नौ सौ पचास, पंद्रह हज़ार, पंद्रह हज़ार पच्चीस और पंद्रह हज़ार पचास, ये सारे लेवल्स हैं जिसके लिए गैप डाउन ओपनिंग में आपको खरीदारी करनी चाहिए।
उसके बाद अगर ऊपर आए तो 15,050, 15,150 आपके लिए एक अच्छी रेंज है जहां पर आपको बिकवाली करनी चाहिए nifty में। और ऊपर में 15,200 का स्टॉप लॉस होगा, नीचे पंद्रह हज़ार चौदह नौ सौ पचास, चौदह नौ सौ पच्चीस और चौदह आठ सौ पचहत्तर तक के लेवल्स हैं आपके लिए nifty में बिकवाली करने पर। अगर आप एग्रेसिव ट्रेडर हैं और 15,000 के पार का इंतज़ार नहीं करना चाहते तो आप 14,975 से लेकर 15,050 की रेंज में भी बिकवाली कर सकते हैं, यानी कि 14,975 से भी अगर सौ एक पॉइंट यहाँ से ऊपर हो जाए तो स्टार्ट कर सकते हैं। तब आपका स्टॉप लॉस 15,100 का होगा। चौदह नौ सौ पचास, नौ सौ पच्चीस, चौदह आठ सौ पचहत्तर, चौदह हज़ार आठ सौ पच्चीस, ये दो लेवल हैं जिनके, चार लेवल हैं जिनके लिए आपको nifty में करनी है बिकवाली। अब आइए बैंक nifty. बैंक nifty खरीदना चाहिए आपको तैंतीस हज़ार तीन सौ, तैंतीस हज़ार छः सौ पच्चीस की रेंज में आप टुकड़ों में खरीदिए। टुकड़ों से मतलब मैं मल्टीपल लॉट्स अगर आप खरीदना चाहते हैं कि तैंतीस हज़ार छः सौ पच्चीस पे एक लॉट खरीदा, तैंतीस पाँच सौ पचास पे एक खरीदा, तैंतीस तीन सौ पर तीसरा खरीदा। अगर मल्टीपल लॉट्स खरीद सकते हैं तो अलग-अलग टुकड़ों में खरीदिए। एक लॉट खरीदना है तो फिर आप इंतज़ार कीजिए, अपने में से जो भी लेवल्स आपको ठीक लगे। एग्रेसिव ट्रेडर हैं तो तैंतीस छः सौ पच्चीस में लीजिए। आराम से पैसिव ट्रेडर मिला तो ठीक, तो तैंतीस तीन सौ का इंतज़ार कीजिए। उस लिहाज से आपको खरीदारी करनी है। स्टॉप लॉस दूर है, रेंज भी बड़ी है खरीदने की, स्टॉप लॉस भी दूर है, ध्यान रखिएगा। ये दोनों ही बड़े हैं इसलिए आसान नहीं है। एंट्री पॉइंट आपको ध्यान में रखना है, क्योंकि अगर समझिए तैंतीस छः सौ पच्चीस पे खरीदते तो आपका स्टॉप लॉस तैंतीस हज़ार बहुत दूर हो जाता है, छः सौ पॉइंट। इसलिए आपकी एंट्री और रिस्क रिवॉर्ड रेशियो आपको देखकर खरीदना है। तैंतीस हज़ार स्टॉप लॉस है, तैंतीस छः सौ पच्चीस, तैंतीस सात सौ पचास, आठ सौ पचास, नौ सौ पचास, चौंतीस हज़ार, चौंतीस एक सौ पचहत्तर और चौंतीस दो सौ पच्चीस, ये सारे टारगेट हैं ऊपर के लिए। अगर एक बार हम चौंतीस हज़ार को पार करते हैं तो जो लोग शॉर्ट करना चाहते हैं चौंतीस एक सौ पचहत्तर से चौंतीस तीन सौ पच्चीस बढ़िया रेंज है शॉर्ट करने की। I don't know चौंतीस हज़ार के पार निकल के टिकेगा या वो लेवल्स आएंगे या नहीं। अगर कोरोना वाला मामला नहीं होता तब तो आप सौ पॉइंट ऊपर खुलने के संकेत देख ही रहे थे, तो ठीक है, इंतज़ार किया जाए, आएंगे तो बहुत अच्छी बात है। तो आपको वहाँ बिकवाली करनी है, स्टॉप लॉस यहाँ भी दूर होगा चौंतीस हज़ार पाँच सौ का, दूर ही लगाना है ताकि आपका ट्रिगर ना हो। नीचे चौंतीस हज़ार, तैंतीस नौ सौ पचास, तैंतीस आठ सौ पचहत्तर, तैंतीस सात सौ पचहत्तर, तैंतीस छः सौ पच्चीस और तैंतीस हज़ार पाँच सौ पचास, ये सारे लेवल से जिनके लिए आपको करनी है बिकवाली बैंक nifty में भी। जी दीप,
ओके, तो ये है आपके लिए लेवल्स और बड़े लेवल्स और काफ़ी सारे लेवल्स निकल कर आ रहे हैं। तो जैसा कि अनिल जी कह रहे हैं, हर लेवल पर आपको एक्शन आज बाजार में आते हुए दिखेगा। वायदा कारोबार में सर सिर्फ सेल बैन में था, वही बना हुआ है और कोई बदलाव तो नहीं है। थोड़ा फंड्स का डेटा समझाएं सर, जो फिगर्स हैं स्पेशली जो कैश मार्केट के D I S F I S के फिगर्स हैं, थोड़े कम नहीं लग रहे?
थोड़े नहीं बहुत ज़्यादा कम है दीप, और न सिर्फ कैश के बल्कि वायदा कारोबार के भी एक्सेप्ट ऑप्शन छोड़ दें तो एफ I का कोई एक्शन है ही नहीं। 150 करोड़ की कैश में खरीदारी, लेकिन सामने 278 करोड़ के स्टॉक फ्यूचर्स बेचे, तो नेट नेट stocks में बिकवाली की है।
इंडेक्स में 445 करोड़ की खरीदारी है और उसमें भी पूरी की पूरी शॉर्ट कवरिंग है, फ्रेश खरीदारी नहीं के बराबर है, ठीक है ना। तो इसका मतलब क्लियर कट है कि एफ आईज अभी भी वेट एंड वॉच वाले मूड में है, कोई खास बड़ा एक्शन एफ आईज ने किया नहीं है गुरुवार के सेशन में, जबकि बाजार इतनी मजबूती के साथ बंद हुए हैं, पौने दो सौ पॉइंट nifty पर और साढ़े पाँच सौ पॉइंट बैंक nifty पर। तो एक्शन इंस्टीट्यूशंस की तरफ से कम रहा है, आ, न सिर्फ एफ आईज की तरफ से, लोकल फंड्स ने भी देखिए 300 करोड़ की बिकवाली ही की है, वहाँ पर भी बिकवाली का आंकड़ा है। तो ये पूरा का पूरा एक्शन मुझे लगता है कि ट्रेडर्स की तरफ से ज़्यादा होता हुआ दिखा है, इस उम्मीद में कि सोमवार को बड़ा गैप मिलेगा। मिलता भी, ऐसा नहीं कि नहीं मिलता, लेकिन ये कोरोना का जो विस्फोट हुआ है उसके चलते थोड़ी सी सिचुएशन ढीली होती दिख रही है। अदरवाइज तो आप ग्लोबल संकेत तो इससे बढ़िया उम्मीद कर ही नहीं सकते कि पौने दो सौ पॉइंट डाउ ऊपर बंद हो, दो सौ सवा दो सौ पॉइंट आपका डाउ फ्यूचर्स ऊपर ट्रेड करे, फिर भी आपको लाल निशान देखना पड़े। तो हम हमारी समस्याओं से नीचे हैं, अदरवाइज ग्लोबली तो बहुत ही बढ़िया संकेत है। तो ये डेटा बहुत ढीले ढाले से हैं। अब इसके बाद देखिए चार हज़ार पाँच सौ बासठ करोड़ के उन्होंने ऑप्शंस खरीदे हैं एफ I ने। ऑप्शन का आंकड़ा बड़ा है और एक्सपायरी का दिन था, वीकली एक्सपायरी का, उस दिन बड़े आंकड़े आपको आते हुए दिखे। तो ऑप्शंस में दोनों ही तरह के हैं, पुट ऑप्शन ज़्यादा खरीदे हैं, लेकिन पुट और कॉल दोनों में खरीदारी एफ I की तरफ से होती हुई दिखी। तो एफ I भी इसका मतलब है कि बाजार के डायरेक्शन को लेकर बहुत क्लियर नहीं है, वो ये मानकर चल रहे हैं कि रेंज बाउंड मार्केट है और ऐसे में रेंज बाउंड मार्केट में स्टॉक स्पेसिफिक या इंडेक्स स्पेसिफिक आपको एक कॉल लेने के बजाय बेहतर है आप ऑप्शन के जरिए ट्रेड करें, हेज करें। तो जब रेंज बाउंड मार्केट हो या डायरेक्शन क्लियर ना हो तो ऑप्शन खरीदना ज़्यादा ठीक है। ये एफ I की पूरी तरह से मानसिकता नजर आ रही है इन डेटा में। जी दीप,
क्लियर है सर, तो थोड़ा अनडिसाइडेड है एफआईएस बाजार की डायरेक्शन को लेकर। सर, वायदा कारोबार के लिहाज से क्या इंपॉर्टेंट लेवल्स हैं आज?
वायदा कारोबार के लिहाज से दीप देखिए चौदह हज़ार सात सौ इमीडिएटली सपोर्ट है और पंद्रह हज़ार रुकावट है, तो तीन सौ पॉइंट की रेंज निकल कर आ रही है इस वक्त जो आपके लिए वायदा कारोबार के लिहाज से चौदह। और डेटा चूंकि वीकली सीरीज है, पहला दिन है आज, शुक्रवार को तो ट्रेड था नहीं, तो आज ये सीरीज भी मतलब वीकली वाली चार ही दिनों की है, है ना। तो डेटा कम है, सत्रह लाख शेयर पुट में है <coughs> चौदह सात सौ पर, उन्नीस लाख शेयर कॉल्स में है पंद्रह हज़ार पर, तो वो डेटा का कोई खास मतलब नहीं है। लेवल्स मैं आपको दे चुका हूँ। पहली चीज़ इंटरेस्टिंग चीज़ देखिए दीप, वायदा कारोबार में nifty और बैंक nifty दोनों में ओपन इंटरेस्ट तेजी से घटा है। nifty में आठ लाख शेयर और बैंक nifty में नौ लाख शेयर ओपन इंटरेस्ट घटे, यानी कि शॉर्ट कवरिंग ज़बरदस्त हुई है, फ्रेश खरीदारी नहीं, ये आपको साफ दिख रहा है, वो एफ I की तरफ से होती हुई दिखी। तो डेटा ये बता रहे हैं कि अभी भी खरीदारी को लेकर बड़ा कॉन्फिडेंस नहीं है, लेकिन हाँ ये ज़रूर है इन डेटा में पॉजिटिव बात की, इसका मतलब ये कि वो डाउन साइड रिस्क ज़्यादा नहीं देख रहे हैं, एफ I भी, तो चलिए शॉर्ट तो काट लें, फ्रेश खरीदारी करें ना करें। 9 लाख शेयर बैंक निफ्टी में से कम होना छोटी बात नहीं है फ्यूचर्स में से, और निफ्टी में से 8 लाख शेयर कम होना, ओपन इंटरेस्ट घटना छोटी बात नहीं है। और प्रीमियम घट बढ़कर आई है, 60 पॉइंट की प्रीमियम 86 पॉइंट है निफ्टी में, और बैंक निफ्टी पर 175 के पॉइंट, पॉइंट की प्रीमियम 300 पॉइंट की प्रीमियम होती दिख रही है। ये पूरी की पूरी प्रीमियम आपको शॉर्ट कवरिंग दिखा रही है। सिंपल बैंक निफ्टी के लिए कोई खास डेटा नहीं है, तैंतीस हज़ार चौंतीस हज़ार वही रेंज, इसके बाद निकलेंगे तो आगे सोचेंगे क्या करना है। जी दीप।
ओके, तो देखते हैं, आ, थोड़ा इंटरेस्टिंग एक्शन होना चाहिए आज, शायद शुरुआती में सुस्ती दिखे, उसके बाद बाजार की डायरेक्शन इंटरेस्टिंग रहेगी। ढेरों stocks हैं जो एक्शन में रहेंगे, थोड़ी देर में हमारे एक्सपर्ट से उनकी पिक ऑफ द वीक भी लेंगे, पर उससे पहले वरुण, मानसी और आशीष से जानते हैं आज stocks एंड न्यूज़ कौन से हैं और साथ ही ब्रोकरेजेस का क्या कहना है। वरुण गुड मॉर्निंग, आपसे शुरुआत करते हैं, बताएँ आज के अहम ट्रिगर्स और खबरों वाले शेयर्स कौन से हैं।
गुड मॉर्निंग दीप। देखिए, सबसे पहले तो आज से 11 अप्रैल तक आईएमएफ और वर्ल्ड बैंक के जो ग्रुप्स हैं उनकी बैठक रहने वाली है, तो इस इंटरनेशनल इवेंट पे आपको नजर रखनी है। इसके अलावा इरकॉन आज बोर्ड बैठक में बोनस पे फैसला होने वाला है, बोनस शेयर पे, तो यहाँ पे आपको नजर रखनी है। आरवीएनएल सत्ताईस रुपये पचास पैसे प्रति शेयर के भाव पे कर्मचारियों को करीब एक करोड़ शेयर का ओएफएस दिया जा रहा है। कर्मचारियों के लिए ओएफएस पाँच से सात अप्रैल तक खुला रहने वाला है। श्रीराम ट्रांसपोर्ट फाइनेंस यहाँ इंटरिम डिविडेंड का आपको एडजस्टमेंट देखने मिलेगा। एक्स डेट है, छः रुपये प्रति शेयर का इंटरिम डिविडेंड दिया जा रहा है। अब बात करते हैं खबरों की, तो यहाँ पे एक एक्सक्लूसिव खबर हम आपको दे रहे हैं आईडीबीआई बैंक को लेकर कि आईडीबीआई बैंक की लाइफ इंश्योरेंस कंपनी में हिस्सेदारी खरीदने वाला है एजिस। इसके पहले भी करीब पच्चीस, तेईस परसेंट के आसपास की हिस्सेदारी खरीदी गई थी 507 करोड़ में। अब करीब 25 परसेंट के आसपास की जो बची कुछ हिस्सेदारी है वो भी ये खरीदने वाले हैं। इंश्योरेंस में जो 74 परसेंट एफ डी आई के बिल को संसद की मंजूरी मिली थी, उसके बाद एजिस की ये पूरी तरह से तैयारी है। तो इस स्टॉक को आपको अपने खास रडार पे आज रखना है। हीरो मोटोकॉर्प जो ऑटो नंबर्स आए उसकी बात कर रहा हूँ। सबसे पहले हीरो मोटोकॉर्प, यहाँ पे नंबर्स काफ़ी बेहतर है। मार्च में कुल बिक्री जो है उसमें 14.1 परसेंट के आसपास की बढ़ोतरी देखने मिली और अनुमान से काफ़ी बेहतर नजर आ रहे हैं। बजाज ऑटो हालाँकि मार्च में कुल बिक्री जो है वो दो परसेंट घटी है, लेकिन ये हमारे अनुमान से फिर भी बेहतर नज़र आ रही है। आयशर मोटर्स यहाँ जो बिक्री है वो थोड़ी कम है। मार्च में कुल बिक्री जो है 5.2 परसेंट घटी है, अनुमान पचहत्तर हज़ार का था, जबकि केवल 66,000 के आसपास कंपनी ने जो रॉयल एनफील्ड की बाइक्स है वो बेची है। टीवीएस मोटर्स यहाँ अनुमान से बेहतर नतीजे नंबर्स नज़र आ रहे हैं। मार्च में कुल बिक्री 8.4 परसेंट बढ़ी है, तो ये अच्छा है। और अतुल ऑटो यहाँ पे मार्च में कुल बिक्री जो है 8.6 परसेंट बढ़ी है, तो यहाँ भी नंबर्स अच्छे हैं। Bharat Forge, Ramkrishna forging, G N Excel, Motherson Sumi, ये तमाम काउंटर्स पे नज़र रखिए, क्योंकि नॉर्थ अमेरिका में जो क्लास एट ट्रक्स के नंबर्स है वाई वाई तो चार गुना बढ़े हैं, लेकिन मंथ ऑन मंथ अगर आप देखेंगे तो वो करीब नौ परसेंट के आसपास की गिरावट हुई है, तो यहाँ पे नज़र रखिएगा।
और एक ऑटो काउंटर मारुति सुजुकी, यहाँ पे नज़र रखिएगा क्योंकि गुजरात फैसिलिटी में कि जो प्लांट सी है उसमें से इस कंपनी ने उत्पादन शुरू कर दिया है। करीब ढाई लाख यूनिट के आसपास की उत्पादन की क्षमता है इस यूनिट की। वहीं स्टील कंपनी पे नज़र रखना है क्योंकि सेल यहाँ पे इस कंपनी ने अपने Q4 का अपडेट दिया है। उत्पादन और बिक्री में काफ़ी बेहतरीन तेज़ी देखने मिली है। कुल उत्पादन जो है उसमें देखिए करीब फोर परसेंट के आसपास क्वार्टर क्वार्टर भी बढ़त है, सिक्स परसेंट के आसपास वाई वाई बढ़त है और जो बिक्री है साल दर साल चौदह परसेंट बढ़ी है और क्वार्टर क्वार्टर भी तीन परसेंट बढ़ी है, यानी कि स्टील की डिमांड काफ़ी अच्छी है, साफ नजर आ रहा है। और एनएमडीसी ने कीमतें बढ़ा दी है। लंप और की कीमतें जो है उसमें नौ परसेंट की बढ़ोतरी की है, फाइंस की कीमतों में छः परसेंट की बढ़ोतरी की है। एनसीसी इस कंपनी को मार्च में 530 करोड़ के दो नए ऑर्डर मिले हैं। हिंदुस्तान कॉपर, नाल्को और साथ साथ कंज्यूमर ड्यूरेबल्स की स्पेस में जितनी भी कंपनियां हैं उन पर नज़र रखिएगा क्योंकि कॉमर्स मिनिस्ट्री ने इंपोर्ट रजिस्ट्रेशन कंपलसरी कर दिया है 46 कॉपर और 43 एल्यूमिनियम आइटम्स पे, तो यहाँ आपकी नज़र होनी चाहिए। और सबसे आखिरी में बीपीसीएल भारत ओमान रिफाइनरी में इस कंपनी ने 36.62% इक्विटी जो है उसको खरीद लिया है, उसका शेयर परचेस एग्रीमेंट जो है वो साइन कर दिया। करीब 2400 करोड़ के आसपास में ये हिस्सेदारी खरीदी जाएगी।
ऑलराइट, तो ढेरों stocks हैं खबरों के दम पर एक्शन में और कई सारे stocks आपको आज मूवमेंट दिखाएंगे। आइए मानसी से भी जानते हैं कुछ और stocks के बारे में। गुड मॉर्निंग मानसी, बताएं।
गुड मॉर्निंग दीपांशु। दो कंपनियों के बिजनेस अपडेट से शुरुआत करूंगी। कैथोलिक सीरियन बैंक, यहां पर कंपनी के कुल डिपॉजिट्स में 21 प्रतिशत की बढ़ोतरी हुई है, वहीं ग्रॉस एडवांस में 26 प्रतिशत की बढ़त देखने को मिली है। कासा रेशियो 34 परसेंट अप रहा है सालाना आधार पर। वहीं अगर इनके गोल्ड और गोल्ड ज्वेलरी एडवांसेस की बात करें तो यहाँ पर भी करीब बासठ प्रतिशत की बढ़त देखने को मिली है। तो मजबूत बिजनेस अपडेट कंपनी के आते हुए दिख रहे हैं। एचडीएफसी लिमिटेड के business update, individual loan business जो है चौथी तिमाही में मजबूत रहा है। एचडीएफसी बैंक को जो लोन असाइन किए गए हैं उसमें 37 परसेंट सालाना आधार पर बढ़ोतरी होती हुई दिखी है और तिमाही आधार पर 6 प्रतिशत की बढ़ोतरी देखने को मिली है। डिविडेंड इनकम इनकी 110 करोड़ है क्यू फोर में और इंडिविजुअल लोन की अगर बात करें तो ये सेल्स तीन हजार इकसठ करोड़ से बढ़कर दो हजार चौबीस, तीन हजार इकसठ करोड़ से घटकर 2024 करोड़ पर जाती हुई दिखी है। अदानी एंटरप्राइजेस कंपनी को दो अवार्ड्स भी मिले हैं और साथ ही कंपनी ने करार भी किया है। एनएचएआई से लेटर ऑफ अवार्ड मिला है कंपनी को वेस्ट बंगाल में छह लेन के रोड प्रोजेक्ट के लिए built operate transfer project company ने जीता है। इस की जो एस्टिमेटेड प्रोजेक्ट कॉस्ट है 2020 करोड़ की है। इसके अलावा एनएचएआई से ओडिशा में सिक्स लेन रोड प्रोजेक्ट के लिए लेटर ऑफ अवार्ड भी कंपनी को मिला है और इसकी बिड प्रोजेक्ट लागत जो है 1169 करोड़ की है। साथ ही महाजेनको यानी कि Maharashtra state power generation company limited के साथ कोयला माइनिंग समझौता भी कंपनी ने साइन किया है। इसके अलावा पराग मिल्क फूड पर नजर रखिए, बोर्ड बैठक हुई और बोर्ड बैठक में कुछ चीजों को मंजूरी मिली है। ऑथराइज्ड कैपिटल 100 करोड़ से बढ़कर 120 करोड़ करने पर मंजूरी है। आईएफसी को 75 करोड़ के प्रोजेक्ट अलॉटमेंट, प्रेफरेंशियल अलॉटमेंट को मंजूरी मिली है।
इंटरनेशनल फाइनेंस कॉर्पोरेशन को। वहीं सिक्स्थ सेंस वेंचर्स एडवाइजर्स को 50 करोड़ के प्रेफरेंशियल अलॉटमेंट पर मंजूरी है और साथ ही मिस्टर देवेंद्र प्रकाश शाह और मिसेस नेत्रा प्रीतम शाह को 111 करोड़ के कन्वर्टेबल शेयर वारंट जारी करने पर भी मंजूरी है। प्राइवेट प्लेसमेंट के जरिए एक सौ पैंतालीस रुपए प्रति शेयर के कन्वर्जन कीमत पर आईएफसी को 11 मिलियन डॉलर के एफसीसीबीज जारी करने पर भी इस बोर्ड बैठक में मंजूरी मिली है। जम्मू एंड कश्मीर बैंक सरकार ने बैंक में 500 करोड़ के पूंजी निवेश का फैसला लिया है। वहीं बॉम्बे डाइंग पर फोकस कीजिएगा, जय वाडिया ने मैनेजिंग डायरेक्टर पद से इस्तीफा दे दिया है। कंपनी मैनेजमेंट को और प्रोफेशनल बनाने के लिए फैसला लिया गया है। डॉक्टर रेड्डीज फोकस में रहेगा। स्पुतनिक वी के उपयोग पर निर्णय को टाला गया है। एक्सपर्ट पैनल ने अतिरिक्त जानकारी इस पर मांगी है। इसके अलावा एनएफएल एफवाई ट्वेंटी वन में 59.36 लाख मैट्रिक टन की रिकॉर्ड फर्टिलाइजर बिक्री हुई है और एफ वाई ट्वेंटी में 57.04 लाख मैट्रिक टन की बिक्री की भी यहां पर खबरें आते हुए देखने को मिल रही हैं। पीएनसी इंफ्राटेक लिमिटेड यहां पर भी फोकस कीजिए। एसोसिएट कंपनी जीआईपीएल में हिस्सेदारी बेचने के लिए शेयर परचेज समझौता कंपनी ने किया है और साथ ही ब्रिटानिया इंडस्ट्रीज बासठ रुपए अंतरिम डिविडेंड का ऐलान किया गया। इसकी रिकॉर्ड डेट जो है 10 अप्रैल की है। बल्क डील सीमैक में है। नोमुरा सिंगापुर ने करीब दो लाख पचास हजार शेयर्स चार सौ उनचास रुपये और छियानवे पैसे प्रति शेयर के दाम पर खरीदे हैं। इनसाइडर ट्रेड रेमंड पर है। प्रमोटर जेके इन्वेस्टर ने पैंतालीस हजार शेयर्स की खरीदारी इकतीस मार्च पर की है और west coast paper promoter Kilkotgiri और तिरुम्बड़ी प्लांटेशंस ने करीब उनचालीस हजार सात सौ उनचालीस शेयर्स तीस से इकतीस मार्च के बीच खरीदे हैं।
ओके, तो ये है वो तमाम खबरें जिन पर रखना है आपको पूरा फोकस। आइए फोकस करते हैं हफ्ते के पहले दिन पिक ऑफ द वीक का। जी हाँ, आज आपके लिए इस हफ्ते को ट्रेड करने के लिए मिलेंगे बेहतरीन शेयर हमारे experts के साथ। थोड़ी देर में आपके सामने आएंगी एफ I Rs भी, कुछ ब्रोकरेज रिपोर्ट्स भी, लेकिन उससे पहले बंसल साहब हैं तैयार, आइए लेते हैं उनसे pick of the week. Sir good morning, करिए शुरुआत।
Very good morning Anil ji. और मेरा जो पिक ऑफ द वीक है वो है बैंकिंग स्पेस से आईसीआईसीआई बैंक। और बैंकिंग स्पेस में आईसीआईसीआई बैंक मुझे स्ट्रॉन्गेस्ट स्टॉक लग रहा है, बेस्ट टेक्निकल स्ट्रक्चर लग रहा है। 581 का स्टॉप लॉस लगाना है और 616, 616 के टारगेट के लिए आईसीआईसीआई बैंक है मेरा pick of the week.
Okay, 616 के टारगेट के लिए इस हफ्ते खरीदे ICICI bank. Bansal ji stop loss की जरूरत नहीं समझ रहे हैं या भूल गए?
नहीं अनिल जी, मैंने मेंशन करा है 581, पाँच सौ इक्यासी रुपए स्टॉप लॉस है।
ओ
स्टॉप लॉस तो सबसे पहले है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, उसके बिना कुछ भी नहीं करना है।
<laughs> अच्छा, तो मेरा सुनना मिस हो गया लगता है। ओके, तो 581 का स्टॉप लॉस खरीदें आप और 616 के टारगेट के लिए। आइए आशीष हमारे साथ तैयार है, वक्त है एफआईआर का।
गुड मॉर्निंग आशीष, बताइए reports।
Good morning Anil ji. Steel stocks पर लगातार ब्रोकरेज हाउस की पॉजिटिव रिपोर्ट्स आ रही हैं। आज जेपी मॉर्गन की देखिए दमदार रिपोर्ट आई है, सेल पर ओवरवेट की रेटिंग को बरकरार रखा है, एक सौ पांच रुपए का ऊंचा लक्ष्य दिया, तिरासी के आसपास की गुरुवार की क्लोजिंग है। और ये मान रहे कंपनी का कर्ज का स्तर अगर आप देखें तो कई सालों के निचले स्तर पर है और आगे और सुधार की उम्मीद है। स्टील stocks में अगर आप देखें तो वैल्यूएशन भी सेल के ज्यादा अट्रैक्टिव नजर आ रहे हैं, जिसके चलते देखिए स्टॉक पर ओवरवेट की रेटिंग दी और ऊंचा लक्ष्य दिया है। सन फार्मा यहाँ पर भी नजर रखिएगा, सीएलएसए की रिपोर्ट है, खरीदारी की राय को बरकरार रखा है, सात सौ साठ रुपए के लक्ष्य के लिए छह सौ दस जो है गुरुवार की क्लोजिंग है। और ये मान रहे कि कंपनी ने जो है एक्ने की एक अहम दवा लॉन्च की है, उसको यूएसएफडीए से मंजूरी मिल गई है। हालांकि इस सेगमेंट में अगर आप देखें तो कंपटीशन ज्यादा है, जिसके चलते थोड़े से चिंतित नजर आ रहे हैं। एशियन पेंट्स जेफरीज की रिपोर्ट है, यहाँ पर कवरेज की शुरुआत की है होल्ड की रेटिंग के साथ, लेकिन जो लक्ष्य है वो अगर आप देखें तो करंट मार्केट प्राइस से नीचे का दिया है। पच्चीस सौ पैंतालीस की क्लोजिंग है, पच्चीस सौ का लक्ष्य दिया और मान रहे कि पेंट इंडस्ट्री में जो है आगे बढ़िया ग्रोथ देखने को मिल सकती है और कंपनी को भी अच्छे मार्केट शेयर गेन्स होते हुए नजर आएंगे। ओएनजीसी जेपी मॉर्गन की रिपोर्ट है, ओवरवेट की रेटिंग को बरकरार रखा है, काफी ऊंचा लक्ष्य दिया एक सौ नब्बे रुपए का, एक सौ चार जो है गुरुवार की क्लोजिंग और मान रहे कि पैंतालीस डॉलर प्रति बैरल के आसपास से कंपनी जो है प्राइस की वैल्यूएशन फैक्टर इन हो रही है और आगे जाकर कंपनी के जो अर्निंग्स हैं इसमें एक बढ़िया सुधार देखने को मिलेगा। फिलहाल के लिए आखिरी रिपोर्ट है पीएनसी इंफ्रा पर नोमुरा की रिपोर्ट है, खरीदारी की राय को बरकरार रखा है, तीन सौ चौसठ रुपए के लक्ष्य के लिए कह रहे हैं कि आगे जाकर हैम प्रोजेक्ट्स के लिए कंपनी के पास पर्याप्त पूंजी, पूंजी है, जिसके चलते स्टॉक पर खरीदारी की राय दे रहा है।
ओके, तो पीएनसी इंफ्रा एक और स्टॉक है जहां पर खरीदारी करने की राय और तगड़ी रिपोर्ट यहां पर सीएलएसए की तरफ से आती हुई दिख रही है। कुछ खबरें भी आई है इनके लिए, पीएनसी इंफ्रा के लिए कुछ एक ऑर्डर इन्होंने इन्होंने इन्हें मिला है, उस पर भी आज नज़र रहेगी। जी हाँ, सोलह सौ दस करोड़ के रुपए के आसपास का एक ऑर्डर है जिस पर भी आपको नज़र रखनी। इनके stocks पर, इन stocks पर चार्ट्स पर भी आगे चलते हुए एक हम राय लेंगे, लेकिन आइए तब तक जो stocks खबरों के दम पर आज एक्शन में दिखने वाले हैं इन पर करते हैं focus. SAIL, steel authority of India, Bansal ji जरा इसके चार्ट देखिए। उत्पादन और बिक्री के लिहाज से ये जो चौथी तिमाही थी जनवरी से मार्च वाली, ये बहुत ही शानदार रही है इन कम, इस कंपनी के लिए। तो ज़बरदस्त आंकड़े आए हैं, प्रोडक्शन छः परसेंट बढ़कर आया है, बिक्री चौदह परसेंट बढ़कर आई है, कर्ज कंपनी ने बहुत कम किया है। आ, तो सारे जो बिजनेस अपडेट्स आए हैं सेल के बहुत ही तगड़े, बहुत ही ज़बरदस्त है। बस दिक्कत है कि कि स्टॉक बैन में है और बैन में होने के बावजूद रोज बढ़ता है। बताइए क्या है आपकी राय, कैश में खरीदा जाए इसे?
अनिल जी डेफिनेटली पहली चीज तो कैश में खरीदना चाहिए। एक बड़े वाला ब्रेकआउट स्टॉक में देखने को मिला है और 99 रुपीस तक ये स्टॉक जाने का पोटेंशियल रखता है। तो 98 से 100 रुपीस के टारगेट के लिए इसे कैश में खरीद के होल्ड करने की राय है। और अनिल जी दिक्कत यहाँ पर एक नहीं अनिल जी दो दिखते हैं, तो दूसरी दिक्कत आप बताएंगे कि मैं बताऊं अनिल जी?
कौन सी बताओ?
देखिए अनिल जी, जिस तरीके से आपने ग्रासिम को रिकमेंड करना बंद करा, इस स्टॉक को जहाँ तक मैं रिकलेक्ट कर पा रहा हूँ 33, 34 के अराउंड आपने बड़ा स्ट्रॉन्ग रिकमेंडेशन दिया था कि इसको खरीद के रख लो।
हम्म।
फिर जब इसका ऑफर फॉर सेल हुआ और पचपन छप्पन रुपए के अराउंड भी आपने बोला लेके रख लो। और अनिल जी, मैं तो देखिए रेगुलर शो में रहता हूँ मॉर्निंग और आफ्टरनून में और छुट्टी लेता नहीं हूँ, और मैं रिकलेक्ट नहीं कर पा रहा अनिल जी कि आपने इसको 68 रुपीस के बाद अनिल जी एक बार भी रिकमेंड नहीं करा है। और मैं तारीख भी बताता हूँ, आपने 22-23 फरवरी के बाद इसको एक बार भी रिकमेंड नहीं करा है। तो दूसरी दिक्कत ये है अनिल जी, आप, आप स्टॉक भाग रहा है बट आपने नीचे में रिकमेंड करा, पचपन छप्पन में रिकमेंड करा, बट 22 फरवरी के बाद से 62 63 के स्तरों से आपने कभी फॉलो ऑन इस पे कभी कोई राय नहीं दी और कभी कोई फ्रेश रिकमेंडेशन नहीं आई आपकी।
ना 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 नहीं नहीं बंसल जी बंसल जी उस पर सौ रुपये का टारगेट मिनिमम है ही और सवा सौ रुपये का टारगेट पोजिशनली है। आ, शायद नहीं रिकमेंड करने की वजह एकमात्र यही है कि आमतौर पर बैन में रहता है, हार्डली कभी एक आध दिन के लिए बैन में बाहर आता है और जिस दिन बैन से बाहर आया उस दिन रिकमेंड किया और उसी दिन वापस बैन में घुस जाता है। तो इस चक्कर में है ना ट्रेडर्स के लिहाज से रिकमेंड नहीं किया जा पा, रिकमेंड नहीं कर पा रहा हूँ, लेकिन इन्वेस्टर्स के लिए तो जो रिकमेंड करके पहले से रखा हुआ है हंड्रेड परसेंट होल्ड है। मेरे ख्याल से पहला छोटा टारगेट आपको सौ रुपये का रखना चाहिए, उसके बाद वहाँ से फिर से रिव्यू करेंगे तब आप याद जरूर दिलाइएगा। लेकिन आपने जो कहा कि आप तो कभी छुट्टी पे नहीं रहते हैं, हमेशा रहते हैं, तो अगर मैं रिकमेंड करूँ ना करूँ आपको याद रह जाता है, तो आप इनडायरेक्टली वागले साहब की तरफ इशारा कर रहे हैं कि वागले साहब बहुत छुट्टी पर रहते हैं, लेकिन अगर आपका इशारा उनकी तरफ से तो आपका इशारा सही है। वागले साहब अब आज आ चुके हैं हमारे पास लंबे वीकेंड में एंजॉय करने के बाद। वागले साहब गुड मॉर्निंग, एकदम तरोताज़ा fresh।
Anil ji good morning, Deepanshu good morning, Rakesh ji good morning. बिल्कुल फ्रेश अनिल, Anil ji बिल्कुल फ्रेश और फ्रेश एंड हैप्पी है, और इसके लिए मैंने चूज किया है हैप्पीएस्ट माइंड्स।
सर आपकी pick of the week. वाह।
सो ब्रेक अच्छा होता है अनिल जी, वैसे मैं ज्यादा बात नहीं करूँगा, बाद में बात करेंगे।
जी।
<laughs> हैप्पीएस्ट माइंड्स में एक बड़ा वाला ब्रेकआउट फ्राइडे को, थर्सडे को आया है और मुझे लगता है ये मूव कंटिन्यू होगी। 595 का क्लोज है, मेरा 582 का स्टॉप लॉस है। मुझे लगता है ये हफ्ते में ये 640 और 650 के आसपास मेरा 648 का टारगेट है। तो 5 से 7% की वीकली मूव मैं इसमें देख रहा हूँ और क्लियर कट ब्रेकआउट है जिसमें 3 से 4 दिन में ये मूव आनी चाहिए।
और आपके खास मित्र और आप जिन्होंने आपसे चार्ट सीखे हैं वागले साहब, सचिदानंद उत्तेकर सचिन जी, उन्होंने भी पिछले हफ्ते आपकी एब्सेंस में हैप्पीएस्ट माइंड दो बार रिकमेंड किया है। बहुत स्ट्रॉन्ग चार्ट्स के दम पर और स्टॉक बढ़िया तेजी दिखाता हुआ भी नजर आया। तो जाहिर सी बात है आपके और उनके चार्ट देखने की कला आर्ट जो है काफ़ी मिलती जुलती है। तो हैप्पीएस्ट माइंड ये है वागले साहब को पसंद। आइए जय ठक्कर भी हमारे साथ है। जय गुड मॉर्निंग, बताएँ आपका pick of the week.
Very good morning to you Anil ji and very good morning to you Deep. Anil ji, you know Thyrocare मेरा पिक ऑफ द वीक है। नाइन फोर्टी फाइव के आसपास ये क्लोज हुआ था। इनफैक्ट मैंने ये दस की कमाई में भी रेकमेंड किया था लास्ट वीक अनिल जी, और उसके बाद तो बहुत ही बढ़िया एक you know up move हमें देखने मिला एंड लगभग you know five to six percent का अप मूव देखने मिला दस की कमाई के बाद। बट मुझे ऐसा लग रहा है कि जो हिसाब से सोचा था वो हिसाब से चार्ट स्ट्रक्चर में ब्रेकआउट आया, अच्छा एक टू हंड्रेड डेमा से ये स्टॉक ने एक रिवर्सल दिखाया और मुझे ऐसा लग रहा है कि you know जो हिसाब से ऑलमोस्ट फिफ्टी परसेंट करेक्शन खत्म हो चुका है ये स्टॉक का, पूरे एक उसके प्रीवियस अपमूव का, काफ़ी एक अच्छी अपने अपसाइड देखने मिल सकती है। यहाँ पे दो टारगेट्स है इसके, एक हज़ार सत्रह एंड एक हज़ार इकसठ, one zero one seven, one zero six one, ये दो टारगेट्स के लिए थायरो केयर को खरीदना है अनिल जी ये वीक के लिए। क्लोजिंग बेसिस के हिसाब से 918 का एक स्टॉप लॉस होगा।
ओके, 918 के स्टॉप लॉस से थायरोकेयर में करें खरीदारी। जिस तरह से केसेस बढ़ रहे हैं कोरोना के, आप समझ सकते हैं टेस्टिंग कितनी बढ़ती नजर आ रही है। बाकी experts भी हमारे साथ जुड़ चुके हैं। सुमित जी गुड मॉर्निंग, बताएं आपका इस हफ्ते का share.
Good morning Anil ji. Anil ji, इस हफ्ते में मेरे को लग रहा है बैंकिंग stocks में एक अच्छा मूव देखने को मिलना चाहिए और कोटक बैंक पिछले कई दिनों से गिरावट के बाद थर्सडे के सेशन में एक अच्छा बाउंस दिखाया है, तो इस हफ्ते में कोटक बैंक में एक अच्छा अपसाइड मूव देखने को मिलना चाहिए। स्टॉक का जो नीचे पे चार्ट्स पे सपोर्ट दिखाई दे रहा है 1740 1750 के आसपास है, तो इस हफ्ते के लिए बाय करें 1780 से 1800 के बीच में, क्लोजिंग 1800 के आसपास ही है। 1750 का नीचे में स्टॉप लॉस लगाना है और ऊपर में ऐसा लगता है कि स्टॉक इस हफ्ते में 1860 से लेके 1900 रुपए तक का मूव ऊपर में दिखा सकता है, तो कोटक बैंक में इस हफ्ते पे नजर रखें।
ओके, कोटक बैंक खरीदें, ये है राय आपके लिए सुमित जी की। विश्वेश जी भी हमारे साथ हैं इस वक्त। विश्वेश जी सुप्रभात, बताएं sir.
Good morning sir, good morning to all of us. देखिए, मुझे ऐसा लग रहा है लास्ट वीक में मार्केट ने बहुत अच्छा अटेम्प्ट किया है ऊपर जाने का, और उसमें से एक स्टॉक जो मुझे बहुत ही अच्छा लग रहा है वो है S R F. S R F fifty seven eighty के आसपास क्लोज हुआ है लास्ट वीक में। मुझे लगता है कि अगर ये वीक में फिफ्टी सिक्स हंड्रेड के तक मिलता है तो भी खरीदना चाहिए। फिफ्टी फाइव हंड्रेड का स्टॉप लॉस रखें और मुझे लगता है सिक्सटी फोर हंड्रेड तक के टारगेट हो सकते हैं एस आर एफ में।
ओके, चौंसठ सौ तक के टारगेट के लिए करें खरीदारी। और गुरुवार के सेशन में आपको याद ही होगा सिमी जी ने यहाँ पर खरीदारी करने की राय दी थी और उनके टारगेट जो थे छप्पन सौ पच्चीस, छप्पन सौ चालीस के आसपास, उससे कहीं ज़्यादा ऊपर जाकर स्टॉक बंद होने में रहा कामयाब। जैन साहब हमारे साथ जुड़ चुके हैं। जैन साहब गुड मॉर्निंग, बताएं सर आपका इस हफ्ते का share.
Yes, very good morning Anil ji. And SRF को तो हमने मस्ती की पाठशाला में भी सिमी जी के नाम कर दिया था, तो एसआरएफ तो चलना ही अनिल जी।
यस,
एंड uh, तो uh, जो पिक ऑफ द वीक है वो पिक्स है, और पहला स्टॉक है टिन प्लेट। मुझे सबसे ज्यादा कन्विक्शन जब मैं रिसर्च कर रहा था वीकेंड पे, एक्सटेंडेड वीकेंड था, तो टिन प्लेट पे बहुत ज्यादा मुझे भरोसा है, तो टिन प्लेट बिल्कुल pick, first pick of the week है। दूसरा इंद्रप्रस्थ मेडिकल, मुझे लगता है ये मेडिकल वाले, डायग्नोस्टिक्स वाले, ये stocks में वापस से माहौल बनेगा। और बीपीसीएल जो कि एक बहुत पॉजिटिव न्यूज है, मैं यही बोलूंगा कि एक तरफ बेच रहे हैं दूसरी तरफ ले रहे हैं, तो कहीं ना कहीं जो तैयारी हो रही है, माहौल बन रहा है और कंपनी में रिस्ट्रक्चर एक तरीके से ये टाइप के जब एक्शंस होते हैं तो मैनेजमेंट इज क्लियर कि उनको क्या करना और उसको कैसे ब्यूटीफुल बनाना है बेचने के पहले। तो मुझे बीपीसीएल पे पूरा भरोसा है। And last but not the least Midhani, मुझे मिधानी पे भी भरोसा है। मुझे लगता है ये पीएसयू stocks में फिर से माहौल बनेगा, मेटल stocks चल ही रहे हैं। So tin plate, Indraprastha medical, Midhani and BPCL.
Okay, तो एक स्टॉक है वायदा कारोबार से, वो है बीपीसीएल, और तीन स्टॉक हैं कैश मार्केट से, टिन प्लेट, इंद्रप्रस्थ मेडिकल और मिधानी। ये है जैन साहब को पसंद। परफेक्ट। आइए अब बढ़ते आगे और ढेर सारे stocks हैं जो खबरों पर आज एक्शन में रहेंगे। इरकॉन, जरा इसके चार्ट देखिए सुमित जी और बताइए, आज है बोर्ड बैठक इरकॉन की और इसमें बोनस पर होगा विचार, चार्ट पर क्या है राय आपकी?
अनिल जी, इरकॉन के अंदर अगर ओवरऑल देखेंगे तो पिछले तीन चार दिनों में लोअर लेवल से एक बाउंस देखने को मिला है। स्टॉक 200 डीएमए के ऊपर आया है, तो स्टॉक के अंदर एक बाउंस ऊपर की तरफ अभी और देखने को मिल सकता है, जिसके अंदर ऊपर में जो टारगेट्स देखने को मिल सकते हैं पिचानवे रुपए से लेकर निन्यानवे रुपए तक के देखने को मिल सकते हैं। जिन्होंने बाय करके रखा हुआ है वो लोग पोजीशंस होल्ड कर सकते हैं और कोई भी डिप अगर आता है 85 तक तो लोअर लेवल्स पर खरीदारी करें। स्टॉक का जो नीचे में सपोर्ट है बयासी तिरासी के आसपास है और ऊपर में रेजिस्टेंस बनेगा पिचानवे से निन्यानवे रुपए के आसपास।
ओके, तो ढेर सारे ऑटो नंबर्स आए तो मैं एक एक करके असाइन कर दूं। हीरो मोटोकॉर्प अच्छे नंबर्स हैं, जय इसके चार्ट्स आप देखिए। बजाज ऑटो इसके भी अच्छे नंबर्स हैं, विश्वेश जी इसके चार्ट्स आप देखिए। और आयशर मोटर्स के नंबर आए थोड़े कमज़ोर, तो इसके चार्ट्स वागले साहब आप देखिए तीनों, ताकि आप जब तक चार्ट्स देखें। और चौथे हैं टीवीएस मोटर्स, इसके नंबर्स आए अच्छे, इसके चार्ट्स देखेंगे बंसल जी। चार लोग काम पर लग चुके हैं। तो सबसे पहले हीरो मोटोकॉर्प, बताइए इसके आंकड़ों के दम पर क्या रहेगा एक्शन?
अनिल जी, एक छोटा सा बाउंस बैक हमें देखने मिल सकता है हीरो मोटो में। इनफैक्ट 2890 का एक मैं कहूँगा अच्छा सपोर्ट है। क्लोजिंग बेसिस पे अगर 2890 होल्ड करता है हीरो मोटो को अनिल जी, तो मुझे ऐसा लग रहा है कि ऊपर में हमें ये स्टॉक में लगभग 3040 तक का एक लेवल हमें देखने मिल सकता है। शॉर्ट टर्म एक बाउंस हमें देखने मिल सकता है। ओवरऑल चार्ट स्ट्रक्चर बट मैं कहूँगा कि वीक है, तो जो भी बाउंस आएगा, अगर किसी की नीचे की खरीदी है तो प्रॉफिट बुक करे लोअर लेवल्स पर, अगर किसी ने बैट किया है इस पर लॉन्ग साइड पर तो। और you know high levels पर I think you know किसी की अगर हाई लेवल्स पे short you know long position अटकी हुई है तो ये जो बाउंस देखने मिलेगा उस पर एग्जिट करना चाहिए, because medium term perspective Anil ji मुझे ऐसा लग रहा है हीरो मोटो को अब लगभग 2800 के लेवल्स दिखा सकता है। तो एक short term bounce but medium term down down trend है।
ओके, तो आज के बाउंस में एग्जिट करें, ये बढ़िया होगा। बजाज ऑटो विश्वेश जी।
अनिल जी देखिए, लास्ट वीक हमने बजाज ऑटो करीबन छत्तीस सौ के आसपास बाय लिया था, अड़तीस सौ का हमारा टारगेट था। अब मुझे ऐसा लग रहा है कि सारे ऑटो पैक में बजाज ऑटो अकेला ऐसा स्टॉक है जो अपने सपोर्ट से बहुत अच्छा बाउंस बैक किया है। तो मुझे लगता है कि ये वीक में अगर अड़तीस सौ के ऊपर जाता है तो फिर चार हज़ार, चार हज़ार अस्सी तक जा सकता है। अदरवाइज मेरे हिसाब से आइडियल रेंज इसको खरीदने की होगी थर्टी सेवन हंड्रेड के आसपास। तो थर्टी सेवन के आसपास मिलता है जो यहाँ से पचास सौ रुपये नीचे है, तो मुझे लगता है खरीदना चाहिए और थर्टी एट हंड्रेड के ऊपर और ऐड करना चाहिए, चार हज़ार तक के टारगेट रहेंगे।
ओके, चार हज़ार तक के टारगेट्स के लिए बजाज ऑटो में तेजी की पोजीशन बनाए रखें। वागल साहब, आयशर मोटर्स नंबर्स कमज़ोर आए, मार्च महीने में बिक्री पाँच परसेंट घटी और हमें लगा पचहत्तर हज़ार बुलेट बेचेंगे, लेकिन बेची उन्होंने छियासठ हज़ार। बताएँ, इसके चार्ट्स कमज़ोर हैं क्या?
अनिल जी, हल्का सा कमजोरी है, एक 5 से 7 से 8 परसेंट की गिरावट इसमें हो सकती है। 2400 430 वो लेवल है जो होल्ड करना चाहिए, ये ब्रेक नहीं होगा। लेकिन अगर आपका व्यू लंबे अरसे का है, कुछ महीनों का, कुछ क्वार्टर्स का, तो मुझे लगता है ये स्टॉक सूनर देन लेटर 3000 तक जा सकता है। तो मेरी ये स्टॉक के लिए रेंज 2400 से 3000 होगी। 3000 ऑब्वियसली 3 से 6 महीने का व्यू है।
ओके, तीन हज़ार तक के टारगेट टारगेट होंगे, लेकिन वो तीन से छः महीने और ऐसे में गिरावट में करें आप खरीदारी। टीवीएस मोटर्स नंबर्स मजबूत है, मार्च के महीने में आठ परसेंट बिक्री बढ़कर आई है। बंसल जी।
Anil ji technically positive bias के साथ ट्रेड कर रहा है, बट पॉजिटिव बायस के साथ एक रेंज में टका हुआ है। 584 नीचे में एक सपोर्ट है, 595 ऊपर में एक रेजिस्टेंस है। तो जिनके पास है 584 के स्टॉप लॉस से बने रहे और नई खरीदारी, फ्रेश खरीदारी की राय होगी जब 595 के लेवल्स ऊपर में टूटेंगे।
ओके, पाँच सौ पचानवे के ऊपर और ज़्यादा खरीदारी करें, ये आपके लिए राय होगी। एनसीसी लिमिटेड ये एक और स्टॉक है जिसके चार्ट्स देखने हैं आपको सुमित जी। 530 करोड़ के दो नए ऑर्डर मिले हैं एनसीसी को, बताएँ सर।
अनिल जी, चार्ट्स बढ़िया दिख रहे हैं, स्टॉक 80 के आसपास क्लोजिंग दिया है, तो स्टॉक के अंदर बाइंग बनता है, जिन्होंने बाय करके रखा है वो लोग होल्ड करें। स्टॉक का जो नीचे में सपोर्ट है चार्ट्स के ऊपर वो करीब करीब 74 75 के आसपास है, यानी जब तक अभी लेवल नहीं टूटेगा तब तक पोजीशन होल्ड करके चलना है। ऊपर में जैसे ही स्टॉक एक बार 83 84 का लेवल ब्रेक करेगा तो 90 से 90 रुपए से लेके पिचानवे रुपए तक का मूव एनसीसी के अंदर देखने को मिल सकता है। तो फ्रेश खरीदारी की जा सकती है, एग्जिस्टिंग पोजीशंस होल्ड करके चले। नीचे में चौहत्तर का स्टॉप लॉस रहेगा, ऊपर में 90 से पिचानवे तक के टारगेट जल्दी शॉर्ट टर्म में स्टॉक में देखने को मिल सकता है।
अदानी एंटरप्राइजेस पर अच्छी सारी बहुत सारी खबरें पिछले हफ्ते अदानी एंटरप्राइजेस ने आपको बड़ा मिस किया, रोज सौ सौ रुपये पचास रुपये बढ़ता था। खबरें ये हैं कि 2020 करोड़ का तो एक ऑर्डर मिला है बंगाल से और ओडिशा से मिला है 1170 करोड़ के आसपास के दो ऑर्डर मिले और साथ ही महाराष्ट्र में भी कोल माइनिंग के लिए इन्होंने महाजेनको के साथ एक समझौता किया। तो अच्छी खबरें आई हैं ढेर सारी अदानी एंटरप्राइजेस के लिए इस वीकेंड पर और स्टॉक सात परसेंट मजबूती के साथ बंद हुआ है। चार्ट्स, खरीदारी की राय क्या है आपकी?
वागले साहब आपके लिए।
अनिल जी, इसमें शॉर्ट टर्म ट्रेंड तो बहुत ही ज़्यादा पॉजिटिव है। जिस तरह से अडानी एंटरप्राइजेस की जो मूव आई है, एक फ्रेश ब्रेकआउट फ्राइडे को, थर्सडे को आया है और ये मूव मुझे लगता है 1160 1170 तक तो कंटिन्यू होनी चाहिए, शायद 1200 के लेवल्स भी ये ब्रेक कर सकता है। ऑन द डाउन साइड 1090, 1085 ये एक सपोर्ट है एज ए ट्रेडर, अगर उसके नीचे ट्रेड होता है तो मैं आपका स्टॉप लॉस 1078 का होना चाहिए।
ओके, एनएमडीसी विश्वेश जी जरा इसके चार्ट्स और वायदा कारोबार के आंकड़े देखिए। इन्होंने दाम बढ़ाए हैं, लम्स और के दाम बढ़ाए नौ परसेंट, फाइन्स के बढ़ाए छः परसेंट। लगातार एक के बाद एक प्राइस हाइक ले रहा है एनएमडीसी और फिर से प्राइस हाइक हुई है। बताएँ सर, खरीदेंगे आप?
मेरे हिसाब से अनिल जी बहुत ही बढ़िया चार्ट है और जिस हिसाब से ब्रेकआउट आया है you know all time high के ऊपर, मुझे लग रहा है कि स्टॉक जो है वो, और जब मैं ऑल टाइम हाई कर बोल रहा हूँ अनिल जी तो मैं 2018 के बाद का तीन साल की रेंज का हाई बोल रहा हूँ। जिस हिसाब से ब्रेकआउट आया मुझे लग रहा है अगला लेवल 150 और उसके ऊपर में 170 तक का हो सकता है। बहुत ही ब्यूटीफुल चार्ट है, कोई भी गिरावट पे मेरे हिसाब से एक्यूमुलेट करना चाहिए। जब तक 125 के नीचे नहीं जाता है क्लोजिंग बेसिस पे तब तक मुझे लगता है स्टॉक इज 160 तो मिनिमम आ रहा है।
ओके, तो ये है आपके लिए राय इस वक्त एनएमडीसी पर। आइए कुणाल जी भी हमारे साथ जुड़ चुके हैं, कुणाल जी से भी ले लें उनका pick of the week. Kunal ji सुप्रभात, बताएँ सर।
सुप्रभात अनिल जी। सबसे पहले तो अनिल जी आपके चेहरे पर एक ग्लो दिखाई दे रहा है अनिल जी, तो <laughs> मुझे लगता है Anil ji post vaccination glow है आपके चेहरे पर और ये बंसल जी के चेहरे पर भी दिख रहा है अनिल जी।
हाँ बिल्कुल, बंसल जी और मेरी दोनों की उम्र सार्वजनिक हो चुकी है, हम 45 प्लस वाले हैं। एक्चुअली मुझे बाद में ख्याल आया बंसल जी कि 30 वालों की जब शुरू हो जाती है उसके बाद हम अगर लगवाते हैं तो लोगों, लोग कंफ्यूज ही रहते हैं कि हम 45 वाली कैटेगरी में नहीं है। ये ख्याल, ये ख्याल आया जरूर था, लेकिन फिर भी मैंने सोचा कि नहीं, ये, ये करना गलत होगा, उम्र छुपाने से बेहतर है कि टाइमली वैक्सीन लगवा ली जाए ताकि उम्र लंबी रहे। <laughs> तो वहाँ पर रिस्क नहीं लेनी, ये सोच के मैं जाके लगवाया। तो बंसल जी भी लगवाया, मैं भी लगवाया, तो ये काम अच्छा हुआ है। धन्यवाद सर। चेहरे पे ग्लो नहीं, कॉन्फिडेंस है कि अब हाँ इवेंचुअली कोरोना से बचेंगे। बट हाँ अभी भी दूसरा डोज और उसके बाद लंबा समय है, आ, लेकिन सबको सावधानी रखने की बहुत ज़रूरत है। जी बताएँ कुणाल जी, आपका pick of the week.
Anil ji देखिए, खरीदना है Nifty मेटल इंडेक्स। अब Nifty मेटल इंडेक्स अनिल जी इस वजह से मैंने चुना है कि मुझे पूरा मेटल का स्पेस ही अच्छा लग रहा है, तो मैंने Nifty मेटल इंडेक्स पर आज खरीदारी की राय दी है अनिल जी पूरे सप्ताह के लिए। अब Nifty मेटल इंडेक्स ने अनिल जी 4000 के लेवल को पार किया है और इसका मतलब यह है कि कोई भी मेटल स्टॉक पिक कर सकते हैं। JSW steel, Jindal steel, steel authority, Tata steel, सभी में ब्रेकआउट आता हुआ दिख रहा है और जबरदस्त तेजी मुझे लगता है इन stocks में बनेगी। आज बाजार कमजोर खुलेगा, नीचे के लेवल्स पर मौका मिलेगा।
तो आपको निफ्टी मेटल इंडेक्स खरीदना है और उसके जो कंपोनेंट्स हैं उनमें से कोई भी स्टॉक खरीद लें, सबके चार्ट दमदार दिखते हैं।
जो पसंद आए वो खरीदिए। आपको जेएसपीएल पसंद हो, जेएसडब्ल्यू स्टील पसंद हो, टाटा स्टील पसंद हो, सेल पसंद हो, हिंडाल्को, वेदांता, जो पसंद हो लीजिए। लेकिन इनमें सब में मैं एक चीज़ ज़रूर कहना चाहूँगा और वो ये कि मुझे पूरे मेटल स्पेस में सबसे ज़्यादा मजबूत अगर कुछ दिख रहा है तो वो है स्टील। स्टील कंपनियों को सबसे ज़्यादा फ़ायदा इस वक्त नज़र आ रहा है। ऐसी स्टील कंपनियां जिन्हें स्टील बनाने के लिए अपने खुद की माइंस हैं, आयन और उन्हें खुद के मिलते हैं, जिसमें टाटा स्टील, सेल जैसी कंपनियां हैं और साथ ही गोदावरी पावर जैसी कंपनियां जिनके पास खुद की माइंस है। क्योंकि जिस तरह से आयन और के दाम बढ़े, अभी भी आपने देखा ना एनएमडीसी ने कैसे दाम बढ़ाए हैं आज फिर से। तो जिन जिन कंपनियों के पास खुद की माइंस हैं, जिनके कैप्टिव कंजम्पशन है, जिनके पास ऑलरेडी कैप्टिव माइंस है, उन कंपनियों के मार्जिन जो बढ़कर आएंगे अनाप शनाप ज़बरदस्त। तो ये रिजल्ट देखिएगा इस बार स्टील कंपनियों के, आंखें ऐसे खुली की खुली रह जाएगी।